Battle of Okinawa पूरे World War II का जो पैसिफिक थिएटर था, उसका सबसे लास्ट एक बड़ा कैंपेन था, बड़ी लड़ाई थी। जैसे जैसे पैसिफिक में अमेरिका एक एक करके, एक एक करके आइलैंड्स को कैप्चर कर रहे थे, वहाँ से जापानीज लोगों को हटा रहे थे, सब लोग ये बात समझ रहे थे कि अब किसी भी वक्त Japan पे इन्वेजन हो सकता है। अमेरिका लोग भी कन्विंस हो गए थे कि वो लोग Japan को जल्दी इन्वेड करने वाले हैं, और Japan भी ये बात जानता था कि अब ये होम आइलैंड्स पे हमला कर देंगे। इसी वजह से जैसे जैसे अमेरिकन Japan के नजदीक पहुँच रहे थे, वैसे वैसे उनकी कैजुअलिटीज बढ़ रही थी, क्योंकि जापानीज रेजिस्टेंस बहुत स्टिफ हो रहा था। जापानीज कमांडर्स ने ये बात बना के रखी थी कि इन लोगों को Japan के अंदर आने से पहले इतनी कैजुअलिटीज दे देंगे कि इन लोगों का मन बदल जाए, ये लोग इन्वेड ना करें। तो आज एपिसोड 69 में हम बात करेंगे Battle of Okinawa के बारे में। कहानी शुरू होती है साल 1945 के मार्च से, जो World War II eastern front पे चल रहा था। वहाँ पे जो सोवियत आर्मी थी वो बहुत नजदीक पहुँच चुके थे जर्मनी के। इनफैक्ट बर्लिन के, जर्मनी की राजधानी के छिहत्तर किलोमीटर के रेंज में वो आ चुके थे। अगर वेस्टर्न फ्रंट पे बात करें तो एलाइड फोर्सेस यानी कि अमेरिकन और फ्रेंच और ब्रिटिश फोर्सेस आके अब उन्होंने बैटल ऑफ बल्ज में जर्मनी की फोर्सेस को हरा दिया था और अब वो भी बहुत नजदीक थे जर्मनी को प्रॉपरली इन्वेड करने के। तो ये दिखाई पड़ रहा था कि जो एक्सियल अलायंस है यानी Japan, इटली और जर्मनी, ये लोग अब हारने वाले थे, ये बात क्लियर हो गई थी। तो यूरोप में तो जीत रहे थे एलाइज, बट पैसिफिक फ्रंट पे कुछ और ही चल रहा था। हालाँकि जीत तो यहाँ पे भी रहे थे अमेरिकन और ब्रिटिश फोर्सेस मिलके, बट यहाँ पे हर जीत के साथ एलाइज को बहुत हाई कैजुअलिटीज हो रही थी और वो चीज एलाइड कमांडर्स को, उनके लीडर्स को ये चीज बहुत खटक रही थी कि कैसे हम Japan को जल्दी हराएँ विदाउट मेनी कैजुअलिटीज। तो पैसिफिक कैंपेन में आगे बढ़ते बढ़ते पहले उन्होंने मारियाना आइलैंड्स को कैप्चर किया, उसके बाद उन्होंने आइवोजिमा को कैप्चर किया। इन दोनों बैटल्स के बारे में मैंने जो वीडियो बनाया है उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आइवोजिमा को जब कैप्चर किया उन्होंने, तो हालाँकि जीत तो मिली उनको वहाँ पे, बट फिर भी अमेरिकन लोगों को बहुत हैवी कैजुअलिटीज हुई और सब लोग फिर ये बोलने लगे कि इस आइवोजिमा के आइलैंड को, छोटा सा आइलैंड है, इसको कैप्चर करने की जरूरत भी थी क्या, जितना इसमें नुकसान हुआ। बट वो कंप्लीट हुआ और उसके बाद अब ओकिनावा की बारी थी। ओकिनावा दरअसल Ryukyu Islands का एक हिस्सा था, बहुत सारे छोटे छोटे आइलैंड्स थे, उसमें ओकिनावा सबसे बड़ा था। और ये अगर आप मैप में देखेंगे तो Japan के बिल्कुल साइड पे है। ये आइलैंड कैप्चर करना बहुत जरूरी था अमेरिकन फोर्सेस के लिए, क्योंकि ओकिनावा सबसे बड़ा आइलैंड था और उसको आपने कैप्चर कर लिया तो बाकी को भी कैप्चर कर ही लोगे। और उसके बाद यहाँ से फिर Japan को इन्वेशन करने का यहाँ से सारा प्लान होगा। लगभग 466 स्क्वायर माइल्स इसका साइज था और इसमें बहुत सारे एयरफील्ड्स थे जहाँ से आपके प्लेन्स टेक ऑफ कर सकते हैं। और ऑब्वियसली क्योंकि ये एक आइलैंड था तो वहाँ पे आपकी शिप्स आ सकती हैं और ये सारा, ये सारी चीज को आप यूज कर सकते हो Japan को इन्वेड करने के लिए। आइलैंड की जो ज्योग्राफी थी वो डिफेंस के लिए बहुत अच्छी थी, यानी वहाँ बहुत बहुत जंगल थे और पहाड़ी एरिया था, तो जो भी अटैक कर रहा है, जो इन्वेड कर रहा है, उसको ज्यादा दिक्कत होने वाली थी। बट ये बात अमेरिकन जानते थे कि उनको अगर Japan को इन्वेड करना है तो उनको ओकिनावा को जीतना ही पड़ेगा। और यही बात जापानीज लोग जानते थे। वो जानते थे कि अगर ओकिनावा हाथ से निकला तो ये आइलैंड्स, Ryukyu Islands हाथ से निकल जाएँगे, और ये सारे आइलैंड्स निकल गए हाथ से तो Japan भी हाथ से निकल जाएगा। बात करते हैं यहाँ पे अब मिलिट्री फोर्सेस की, जो इन्वेडिंग फोर्सेस होने वाली थी अमेरिका की, वो टेंथ आर्मी इसको लीड कर रही थी इस पूरे इन्वेजन को, और इसके कमांडर थे जनरल साइमन बकनर। उनका साथ अमेरिका की फिफ्थ फ्लीट देने वाली थी। अगर दूसरी तरफ़ Japan की बात करें तो उनकी जो मेन फोर्स यहाँ पे थी, वो थी थर्टी सेकेंड आर्मी, और इनके कमांडर थे मित्सुरु उशिजिमा। और इनको सपोर्ट कर रही थी Japan की सेकेंड फ्लीट, जिसमें Japan की सबसे बड़ी और एक्चुअली उस समय की पूरी दुनिया की सबसे बड़ी बैटलशिप यमातो भी थी। तो फाइनली अप्रैल 1 1945 को एलाइज ने इस आइलैंड पे बॉम्बार्डमेंट करना शुरू किया। ये सारी बॉम्बार्डमेंट होते हुए अमेरिकन सोल्जर्स देख रहे थे अपनी शिप से और वो घबरा रहे थे, क्योंकि उन्होंने ये चीज आइवो जिमा में भी देखी थी कि उन्होंने इतनी बॉम्बिंग की थी, बट जब वो एक्चुअली लैंड किए तो वहाँ पे इतना भयंकर कैजुअलिटी देखना पड़ा उन लोग को। तो अमेरिकन सोल्जर्स का आप कह सकते हैं कि मोराल बहुत डाउन था ओकिनावा के इन्वेजन के पहले, और उन वो सोल्जर्स और उनके जो कमांडर्स थे वो लोग ऐसा एक्सपेक्ट कर रहे थे कि जैसे ही वो लैंड करेंगे तो उनको वही डी डे जो यूरोप में हुआ था, जो नॉर्मंडी की लैंडिंग हुई थी, उसी की तरह एक एक इंच के लिए बहुत सारे लोगों को गंवाना पड़ेगा, ऐसा अमेरिकन कमांडर सोच रहे थे। बट जो भी हो, उनको इन्वेड तो करना था, तो डर डर के उन्होंने जब फाइनली अपना इन्वेजन शुरू किया, यहाँ पे फोर्सेस लैंड करना शुरू हुई, तो वो एकदम सरप्राइज हो गए। क्यों? क्योंकि यहाँ पे बिल्कुल भी जापानीज रेजिस्टेंस नहीं था, कोई भी जापानीज सोल्जर वहाँ पे था ही नहीं, कोई उन पर फायरिंग नहीं हो रही थी, कोई वहाँ पे आर्टिलरी नहीं चल रही थी। तो जब यहाँ पे लैंड करने शुरू किए अमेरिकन सोल्जर्स, तो उनको लगने लगा कि यार हम ऐसा तो नहीं कि हमने सब लोगों को मार दिया बॉम्ब करके, ऐसा हो सकता है क्या? बट ऐसा तो नहीं हो सकता। बट आराम से सब लैंड कर गए और उनके बाद उनका टैंक्स आ गए, उनका इक्विपमेंट सब आ गया और कोई दिक्कत ही नहीं हुई। ऐसा कहते हैं कि इतने आसानी से लैंड किए थे ये लोग ओकिनावा पे कि अगर सोल्जर्स तैर के भी आ जाते ना तो भी आराम से पहुँच जाते, क्योंकि वहाँ से कोई फायरिंग नहीं हो रही थी। सारे लोग वहाँ पे इकट्ठा हो गए और यहाँ पे जो दो बड़ी एयरफील्ड्स थी, केडाना और योंतन, इन दोनों एयरफील्ड्स को आसानी से अमेरिकन ने कैप्चर कर लिया। ऐसा भी कहते हैं कि एक एयरफील्ड तो इतने जल्दी उन्होंने कैप्चर कर ली थी कि यहाँ पे एक जापानीज प्लेन लैंड किया और उसका पायलट उतरा और उसने ऑर्डर दिया कि प्लेन को पूरा फुल करो, और तब उसने रियलाइज किया यहाँ तो सारे अमेरिकन आ चुके हैं। ऐसा हुआ इसलिए था क्योंकि जो जापानीज कमांडर थे यहाँ पे उशिजिमा, उन्होंने अपने सारे सोल्जर्स को बोलकर रखा था कि तुम पीछे हट जाओ, और ज्यादातर जो Japan के सोल्जर्स थे यहाँ पे वो लोग सदर्न ओकिनावा की तरफ इकट्ठा होकर रखे थे। अगर पूरी जापानीज फोर्स की बात करें ओकिनावा पे, तो लगभग यहाँ पे एक लाख तीस हजार ट्रूप्स थे, जिसमें से बहुत सारे ट्रूप्स ऐसे थे जिन्होंने वॉलंटियर किया था, सिविलियन थे, और उन्होंने कहा था कि वो इस लड़ाई में पार्टिसिपेट करेंगे, और बहुत सारे सोल्जर्स थे। तो लैंड करने के बाद जहां पे अमेरिकन सोल्जर्स ने आगे बढ़ना शुरू किया तो वो घबरा रहे थे कि अचानक से कहीं से फायरिंग शुरू होगी। तो आप पूरे पैसिफिक में अगर आपने कोई भी मूवी देखी है, कोई भी डॉक्यूमेंट्री देखी है, तो आप ये बात जरूर देखेंगे, यूरोप में इतना वो डरते नहीं थे जितना अमेरिकन यहाँ डरते थे, क्योंकि जापानीज लोग छुप के रहते थे और एकदम अचानक से हमला करते थे। यहाँ पे भी वही हो रहा था और जैसे मैंने कहा कि इनका जो कमांडर था उशिजिमा, उसने अपने सारे मैक्सिमम सोल्जर्स को सदर्न ओकिनावा में रखा था और यहाँ पे एक शुरी लाइन थी, शुरी डिफेंसिव लाइन। इस लाइन की खास बात यह थी कि एक्चुअली यहाँ पे एक ट्रायंगल था, एक तिकोना शेप था। इन तीनों जगहों पे जापानीज पोजीशंस हैं और वो तीनों पोजीशंस एक दूसरे को देख सकती हैं। तो अगर यहाँ से फायर करोगे तो आपको ये दोनों पोजीशन दिखाई पड़ रही है, यहाँ से तो ये दोनों, यहाँ से ये दोनों। इसकी वजह से इस लाइन को तोड़ना बहुत मुश्किल था। आप कह सकते हैं कि पुराने जमाने में जैसे चक्रव्यूह रचते थे, ये कुछ उस तरह की ही डिफेंसिव लाइन थी। और अमेरिकन को इस लाइन को तोड़ के आगे बढ़ना था, क्योंकि इसको नहीं अगर कैप्चर किया तो जितने भी जापानीज लोग हैं यहाँ पे उनको आप हरा नहीं सकते। तो यहाँ फिर धीरे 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 बढ़ना शुरू किया। दूसरी तरफ़ कुछ अमेरिकन सोल्जर्स ने नॉर्दर्न ओकिनावा की तरफ़ मूव करना शुरू किया। यहाँ पे भी जापानीज सोल्जर्स थे, बट क्योंकि यहाँ पे जापानीज सोल्जर्स की मात्रा उतनी नहीं थी जितनी दक्षिणी हिस्से में थी, इसीलिए यहाँ पे जो लड़ाई हुई वो बहुत भीषण लड़ाई तो हुई, बट आप कह सकते हैं कि कंपैरिजन में जल्दी जो नॉर्थ वाली ओकिनावा की लड़ाई थी वो जल्दी खत्म हो गई। इसी के दौरान अप्रैल सेवन को जापानीज कंबाइंड फ्लीट जो थी, उनकी जो नेवी थी, उसकी नेवी की सेवेंथ फ्लीट जो थी वो यहाँ पे आ रही थी ओकिनावा की तरफ़, ओकिनावा के ये डिफेंस को सपोर्ट करने के लिए। तो उन जितनी भी शिप्स थी उनमें उनमें जो सबसे बड़ी, सबसे सेलिब्रिटी जो शिप थी, सबसे पॉपुलर शिप, जो उस समय दुनिया की सबसे बड़ी बैटल शिप थी, यमातो, वो भी इस फ्लीट में थी। यमातो को इंस्ट्रक्शंस दिए गए थे कि आपको जाके यहाँ पे जो लैंड किए हैं ट्रूप्स, उन लोग की पहले लैंडिंग रोकनी है, उनको डिस्ट्रॉय करना है। जो ट्रूप्स यहाँ पे लैंड कर चुके हैं उनको आपको खत्म करना है, और उसके बाद आपको ये आइलैंड पे जाके अपनी शिप को वहाँ पे you have to run it aground, मतलब आपको अपनी शिप को आइलैंड के पास एकदम लगा देना है और शिप को ज़मीन से टच करवा देना है। तो ऑब्वियसली फिर आपकी शिप चल नहीं पाएगी। फिर शिप पे जितनी भी गन्स हैं आपको उन गन्स को यूज करके इस आइलैंड के डिफेंस को यूज करना है, और जितने भी सेलर्स हैं यमातो पे वो उतरेंगे, जमीन पे आएँगे और वो भी लड़ाई करेंगे जापानीज सोल्जर्स के साथ, अमेरिकन के साथ लड़ाई करने के लिए। बट ऐसा हो नहीं पाया। जब यमातो चली थी ओकिनावा की तरफ तो कुछ अमेरिकन सबमरीन्स थी, उन्होंने डिटेक्ट कर लिया था कि यमातो ऐसा जा रही है। उन्होंने फिर अपनी अमेरिकन नेवी को बताया और फिर अमेरिकन नेवी के जहाज यहाँ पे पहुँचे और फिर यहाँ से अमेरिकन शिप से कुछ प्लेन्स टेक ऑफ किए और उन्होंने जब यमातो को ओपन वाटर में देखा तो उसके ऊपर बॉम्ब करना शुरू किया। तो काफी बॉम्ब्स गिराए यमातो के ऊपर और यमातो अपने ऑब्जेक्टिव पे पहुँचने से पहले ही रास्ते में ही डुबा दी गई। तो जो पूरी यमातो की कहानी थी, जो सबसे बड़ी बैटलशिप, सबसे पावरफुल बैटलशिप दुनिया की, उसके बारे में पूरी उसकी जो स्टोरी है उसके बारे में एक वीडियो बनाया है मैंने, उसका लिंक इस डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा वीडियो के।
और यमातो के अलावा जो जर्मनी की सबसे पॉपुलर, सबसे ताकतवर बैटलशिप थी बिस्मार्क, उसके ऊपर भी मैंने वीडियो बनाया है, उसका भी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दूसरी तरफ दक्षिणी ओकिनावा में सिचुएशन कुछ अलग थी। यहाँ पे जापानीज लोग ने बहुत तगड़ा डिफेंस बना के रखा था और अमेरिकन धीरे धीरे बहुत हैवी कैजुअलिटीज लेके आगे बढ़ रहे थे। तो जो शुरी लाइन थी उनकी, जापानीज लोगों की, उसके बाहर जो आउटपोस्ट थी उनको एक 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 करके कैप्चर करना शुरू किया अमेरिकन। इस पूरे कैंपेन में बहुत सारी इंपॉर्टेंट बड़ी बड़ी लड़ाइयां हुई थी जिसको आप ओकिनावा के कैंपेन में काउंट कर लेते हो। उसमें से एक थी काकाजू रिज की लड़ाई, शुगर लोफ हिल की लड़ाई, हॉर्स शू रिज की लड़ाई और हाफ मून हिल। इन सारे छोटे छोटे बैटल से मिलके पूरा ओकिनावा का कैंपेन बना था। फिर मई एंड आते आते शुरी कासल जो है उसको अमेरिकन ने कैप्चर कर लिया और जितने भी जापानीज सोल्जर्स वहां बचे थे वो एकदम दक्षिणी हिस्से में चले गए ओकिनावा के, मतलब एकदम एंड पे चले गए। और उन्होंने ये डिसाइड किया कि यहाँ पे उन लोगों का फाइनल स्टैंड होगा, या तो वो मारेंगे लोगों को, अपने एनिमीज को, या फिर वहां पे वो खुद मर जाएंगे। इस पूरे ओकिनावा कैंपेन के दौरान कामिकाजे अटैक्स जो थे जापानीज लोगों के, वो बहुत सक्सेसफुल हो रहे थे। अगर आपको नहीं पता है कामिकाजे के बारे में, तो जब वॉर एंड होते होते जब जापानीज लोगों के पास प्लेन्स बहुत कम बचे थे, उनकी नेवी बहुत कमजोर हो गई थी, तो उन्होंने अपने पायलट्स को ये इंस्ट्रक्शंस दिए थे कि पहले तो आपको जाके अमेरिकन शिप्स के ऊपर हमला करना है, उनको बॉम्ब से, अपनी गन से उनको नुकसान पहुंचाना है। बट जब आपको पता है कि अब आप कुछ और नहीं कर सकते, तो लास्ट मोमेंट पे आपको अपने प्लेन को लेके जाना है और शिप्स से टकरा देना है। तो इस सिलसिले में ऑब्वियसली पायलट तो मरेगा ही, बट शिप का भी बहुत डैमेज होगा। तो ओकिनावा के कैंपेन में अमेरिकन को बहुत हैवी कैजुअलिटीज देखनी पड़ी थी कामिकाजे अटैक्स की वजह से। अगर नंबर्स की बात करें तो 36 शिप्स डूब गई थी कामिकाजे अटैक्स की वजह से। उसके अलावा 366 शिप्स डैमेज हुई थी, लगभग 4900 सेलर्स मारे गए थे और 4800 घायल हुए थे और कुल मिला के 763 प्लेन्स अमेरिकन ने गंवा दिए थे। ये सारा सब कुछ कामिकाजे अटैक्स की वजह से हो रहा था। सदर्न ओकिनावा में अमेरिकन और आगे बढ़ रहे थे और उनको फिर एक लंबी सी एक क्लिफ दिखी, एक तरह से आप कह सकते हैं खाई, जो कि 400 फीट की थी। अब अमेरिकन को एक 400 फीट की चढ़ाई चढ़ के ऊपर जाना था और वहां पे फिर जापानीज लोग बैठे हुए थे। ये जो एरिया था इसको मैड इनकैम्पमेंट कहते हैं, या फिर इसका जो पॉपुलर नाम है वो है हैक्सॉ रिज। तो एक बार यहाँ से अमेरिकन ऊपर चढ़ते थे, ऊपर पहुंच के जब थोड़ा आगे बढ़ते थे फिर तुरंत जापानीज लोग यहाँ फायर करना शुरू करते थे और इस वजह से बहुत सारे अमेरिकन प्लेटून्स यहाँ पे मारे जा रहे थे। बट बहुत समय के बाद एक के बाद एक प्लेटून्स आते गए और धीरे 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 उन्होंने इस जगह को भी कैप्चर कर ही लिया। हैक्सॉ रिज की लड़ाई बहुत रीजंस की वजह से पॉपुलर है, क्योंकि यहाँ बहुत कैजुअलिटीज हुई थी, बहुत लोगों ने यहाँ पे अपनी जान गंवाई थी। बट उसके अलावा एक और रीजन है जिसकी वजह से ये एक बैटल फेमस है, क्योंकि इसमें एक अमेरिकन सोल्जर था जिसका नाम था डेस्मंड डॉस।
इस बंदे ने ये एक तरह से वो क्रिश्चियन था और उसने कसम खाई हुई थी कि कभी भी ज़िंदगी में वो हथियार नहीं उठाएगा। तो वो सोल्जर था आर्मी में और मेडिक था, मतलब लोगों का इलाज करता था वो बैटल फ़ील्ड पे। उस बंदे ने आर्मी का मेडिक होने के बावजूद उसके पास गन नहीं थी और उस बंदे ने इस पूरी लड़ाई में जब उसके ऑफिसर ने कह दिया था कि यहाँ से हटो, रिट्रीट करना है हमको, क्योंकि बहुत हैवी जापानीज रेजिस्टेंस है, फिर भी ये बंदा ऊपर ही रहा और इसने रातों रात में 75 लोगों को बचा लिया था, एक तरह से इवैक्यूएट कर दिया था। और इस वजह से इस बंदे को इस पूरी लड़ाई के बाद मेडल ऑफ़ ऑनर भी मिला था। इसकी कहानी के ऊपर एक बहुत फ़ेमस पिक्चर बनी है, अगर आपको उसका नाम पता है तो मुझे कमेंट्स में बताना। हैक्सॉ रिज के बाद ऑलमोस्ट ओकिनावा की लड़ाई खत्म होने आ ही गई थी, यहाँ पे अमेरिकन की जीत ऑलमोस्ट पूरी हो चुकी थी। बट जो सिविलियंस थे ओकिनावा आइलैंड पे, उनको ऐसा बताया गया था कि अगर अमेरिकन लोग यहाँ पे जीत गए तो वो किसी को भी बंदी नहीं बनाएँगे, सबको मार देंगे। इस वजह से ओकिनावा के बहुत सारे सिविलियंस ने सुसाइड कर ली। और अल्टीमेटली जब ओकिनावा की लड़ाई खत्म हुई तो यहाँ पे मैंने आपको कहा था कि लगभग एक लाख तीस हजार कॉम्बैटेंट्स थे जापान के, और अल्टीमेटली सिर्फ सात हजार जापानीज लोगों ने सरेंडर किया। ट्वेंटी सेकेंड जून को जब जापानीज कमांडर उशिजिमा ने सुसाइड कर ली, उस दिन को ऐसा कहते हैं कि इस दिन जापानीज डिफेंस खत्म हो गया और बैटल ऑफ़ ओकिनावा में अमेरिकन की जीत हुई। ओकिनावा की लड़ाई पूरे अमेरिकन हिस्ट्री की एक बहुत ही घातक लड़ाई थी, क्योंकि इसमें बहुत सारी कैजुअलिटीज हुई अमेरिकन को। लगभग 49,000 कैजुअलिटीज हुई थी यहाँ पे अमेरिकन को, जिसमें से लगभग साढ़े बारह हजार सोल्जर्स उनके मारे गए थे। और तो और जो जनरल बकेनर थे वो भी इस लड़ाई में मारे गए थे। और बहुत ही अनफॉर्चुनेट बात है, जब लड़ाई ऑलमोस्ट खत्म हो चुकी थी तो वो फ्रंट लाइंस का एक बार बस टूर कर रहे थे, मुआयना कर रहे थे, तब एक जापानीज आर्टिलरी आई रिकोशे करके, मतलब कहीं से टकरा के कहीं से और जाके उनको लग गई और इसकी वजह से उनकी मौत हो गई। तो इस प्रकार जनरल बकनर पूरे World War II की हाईएस्ट रैंकिंग कैजुअलिटी थे, मतलब सबसे सीनियर ऑफिसर जिसकी मौत लड़ाई के दौरान हुई। अगर जापानीज लोगों की बात करें तो उन्होंने एक लाख दस हजार सोल्जर्स को गंवाया और सिविलियंस में 40 से लेके डेढ़ लाख सिविलियंस के बीच में यहाँ पे उनकी जान गई थी। हालाँकि अमेरिकन की जीत हुई थी यहाँ पे, बट उनको इतनी हैवी कैजुअलिटीज हो गई थी कि अब वो लोग नर्वस थे कि ये तो ओकिनावा था, ये तो जापान का मेन लैंड था भी नहीं। जब वो ओकिनावा को और बाकी आइलैंड्स को इतना फियर्सली डिफेंड कर रहे हैं तो जापान में क्या हालत होगी। जापान में तो 20 लाख जापानीज सोल्जर्स हैं जो मरने के लिए तैयार होंगे। तो इस वजह से अब अमेरिकन को लग रहा था कि डायरेक्ट इन्वेजन करना बहुत खतरनाक हो सकता है। फिर भी उनका प्लान तो था कि ऑपरेशन डाउनफॉल के अंतर्गत वो ओकिनावा से और Ryukyu आइलैंड से ही अपना पूरा इन्वेजन को स्टेज करेंगे। यहाँ से उनका इन्वेजन शुरू होगा जापान के आइलैंड्स के ऊपर। बट ऑब्वियसली अल्टीमेटली जापान का इन्वेजन नहीं हुआ, जापान को किसी और तरह से हराया गया। तो ये तो थी कहानी बैटल ऑफ ओकिनावा की। मेरी पूरी जो World War II की सीरीज है उसका जो नेक्स्ट एपिसोड है उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल Jigyasium को सब्सक्राइब जरूर करें।